मुझे प्रेम पर सिखाना प्यारा है क्योंकि मेरे जीवन में दूसरों को अधिक आक्रामकता से प्रेम करना सीखने से बहुत अधिक आनंद आ गया है। जैसा आप जानते हैं, हमारे टीवी प्रोग्राम का नाम भी एंजॉयिंग एवरीडे लाइफ है, क्योंकि मैंने बहुत से वर्ष गुजारे थे एक मसीही के तौर पर सचमुच जीवन का आनंद न लेते हुए। उसके बाद मैंने सीखा कि Yesu मरे न केवल इसलिए कि हम स्वर्ग जाएं, बल्कि इसलिए कि हम जीवन का आनंद लें। और वैसा करने का एक तरीका है, यह है कि हम अपने पर से ध्यान हटा दें और आक्रामकता से उद्देश्यपूर्वक दूसरे लोगों के लिए आशीष बने, चाहे जहां भी जाएं, छोटे तरीकों से, बड़े तरीकों से। और आप में से वो करने की योग्यता काफी लोगों में है। मसीह में विश्वासी के तौर पर आप मसीह में एक नई सृष्टि हैं और आपका एक नया स्वभाव है। आपका एक हिस्सा है जो लोगों से प्रेम करना चाहता है। आपका एक हिस्सा है जो आत्मा के सभी फलों के द्वारा चलना चाहता है। बाइबल में गलतियों पांच कहता है कि हम में आत्मा के फल हैं, वे हम में हैं। प्रेम, आनंद, शांति, धीरज, भलाई, दया, विनम्रता, कोमलता, ये सभी फल आप में हैं। आप में संयम भी है। इसकी कल्पना करें। सब कहें मुझमें वे हैं, परंतु हमारा एक शरीर भी है, हमारा वो पुराना स्वभाव भी है। और पौलुस प्रेरित ने भी कहा है कि जब वे सही करना चाहते थे, उनके विरुद्ध कुछ संघर्ष था जो उन्हें गलत करने के लिए लगभग मजबूर करता था। उन्होंने कहा, मैं जो करना चाहता हूं कर नहीं सकता, और जो मैं नहीं करना चाहता आखिरकार वही करता हूं। इसलिए हमें समझना है कि हमारे शरीर में एक युद्ध चल रहा है। शैतान धरती पर जीवित है और वो फल फूल रहा है, परंतु हम में रहने वाला उससे महान है जो हमारे विरुद्ध है। हम में रहने वाला उससे महान है जो दुनिया में है। आत्मा द्वारा चलो तो शरीर की इच्छाओं को नहीं पूरा करोगे। इसलिए हम हर उस चीज से लड़ सकते हैं जो हम सोचते हैं हम गलत करते हैं, और अपने को होने वाले सभी प्रलोभनों से हम पाप से लड़ सकते हैं और हमेशा अपराधी और दोषी अनुभव कर सकते हैं या दूसरी तरफ ध्यान लगा सकते हैं। हम रोज उठकर ये कहें, आज मैं प्रेम के लिए जीऊंगा। और यदि आप प्रेम से भरे हो, अन्य लोगों के लिए परवाह से भरे हो, पूरे दिल से परमेश्वर की सेवा करने की इच्छा से भरे हो, तब किसी बुरी चीज के अंदर घुसने के लिए कोई स्थान नहीं होगा। मैंने हाल ही में अच्छी आदतें डालने और बुरी आदतें त्यागने के बारे में एक किताब लिखी है। उसका नाम है making good habits breaking bad habits. क्योंकि यदि आप सही करने पर ध्यान लगाएंगे तब गलत चीज को आपके जीवन में प्रवेश करने के लिए स्थान नहीं मिलेगा। इसलिए मैं सचमुच हमेशा स्वार्थ से झगड़ना नहीं चाहती। मैं हर वक्त अधीरता से लड़ने के लिए तैयार नहीं रहती और मुझमें अधीर होने की प्रवृत्ति है। ये शायद सबसे बड़ी कमजोरियों में से एक है मेरी तरह क्रोधित स्वभाव वाले लोगों की, कि हम जानते हैं कि हमें क्या चाहिए, हम उसके बारे में दृढ़ होते हैं और हम एक निर्णय लेते हैं, हमें पीछे जाना होता है और किसी की पैर छोड़िए जो आड़े आए। <laughs> और इसलिए मैंने लोगों के साथ धैर्य रखना सीखा है। मैं अभी उसमें परिपूर्ण नहीं हूं, परंतु मैंने शर्तिया बहुत तरक्की की है। इसलिए यदि मैं लोगों के साथ धैर्य रखने का मकसद बनाऊं, तब अधीरता को मुझ में काम करने के लिए कोई स्थान नहीं मिलता। आप में वो है जिसकी जरूरत है। आप प्रभावशाली हैं, आप सर्वथा अविश्वसनीय हैं, आपको परमेश्वर की छवि में बनाया गया है। आप में बहुत सी अच्छी चीजें हैं जिन्हें आप भलाई द्वारा अप्रत्याशित रूप से बाहर लाने वाले हैं। आप में वो है जिसकी जरूरत है। और यदि आपको विश्वास नहीं है कि आप ये कर सकते हैं, तो आप कभी भी वो नहीं करेंगे। आप दूसरों को प्रेम करने के लिए जी सकते हैं और परमेश्वर के लिए ऐसा करें। आप अपने लिए ऐसा न करें, आप उसके लिए न करें जो आपको उसमें से मिलेगा। हाँ, आप दूसरों को प्रसन्न करने के लिए वो करें, परंतु वो भी आपका दूसरा मकसद होना चाहिए। हमारा पहला मकसद होना चाहिए परमेश्वर के लिए करना, उनका आभार प्रकट करने के लिए, उन सब के लिए जो उन्होंने हमारे लिए किया है। कितने परमेश्वर का उसके लिए आभार प्रकट करना चाहते हैं जो उन्होंने आपके लिए किया है? आप करना चाहते हैं धन्यवाद Yesu. आप कितने तरीकों से ये कर सकते हैं? हम वो कर सकते हैं, धन्यवाद Yesu, परंतु हम और भी लाखों तरीकों से वो कर सकते हैं यदि हम केवल पवित्र आत्मा की अगुवाई लेना सीखेंगे। कुछ आश्चर्यजनक होने लगता है। परमेश्वर आपको व्यक्तिगत रूप से छोटी छोटी बातें दिखाएंगे जो वे शायद कभी किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं दिखाएंगे, परंतु परमेश्वर आपको छोटे काम दिखाएंगे जो वे आपसे करवाना चाहते हैं, जो शायद छोटे दिखेंगे परंतु किसी दूसरे के लिए बड़े होंगे, और वे परमेश्वर के लिए केवल इसलिए बड़े होंगे क्योंकि आपको इतनी परवाह थी कि आपने उनकी बात सुनी। आमीन। मेरी ननंद ने कल मुझे बताया कि परमेश्वर ने उनके दिल में कुछ करने को कहा है। वे हर सुबह सैर करती है और ऐसे मोहल्ले में रहती है जहाँ पर बहुत से बुजुर्ग लोग हैं, और उसने कहा मैंने सैर करते वक्त आरंभ किया, मैं उनके अखबार उठाकर उनके हाथ में दूं। यह आश्चर्यजनक है कि परमेश्वर हमें किस लिए इस्तेमाल करेंगे यदि हम पवित्र आत्मा की अगुवाई लेने के लिए तैयार होंगे। आप में से प्रत्येक को परमेश्वर का जासूस होना चाहिए। मेरा मतलब हम सभी को परमेश्वर के जासूस होने की जरूरत है। इससे मेरा मतलब यह है कि रोज सुबह आप गुप्त रूप से दुनिया में जाएं और परमेश्वर के शस्त्र वस्त्र धारण कर ले और आपको पता है आप मसीह में कौन हैं। आप लोगों को प्रभावित करने के लिए नहीं चाहते, आप इसलिए नहीं चाहते कि लोग आपको अच्छा समझे। आपने अपने को अलग किया है, अपने को परमेश्वर के सुपुर्द किया है और आप कहते हैं परमेश्वर मैं आपके लिए काम करता हूं। मैं आपसे कुछ कहूं, जब आप उनके लिए काम करते हैं वे हमेशा आपकी देखभाल करते हैं। आप परमेश्वर के काम की देखभाल करते हैं तो वे आपकी देखभाल करते हैं। और फिर आप देखते हैं, प्रतीक्षा करते हैं, सुनते हैं और देखते हैं। पता है, आप सूचियां भी बना सकते हैं जब आप लोगों से सुने कि वे क्या चीजें पाना चाहते हैं या उन्हें किसकी जरूरत है या वे चीजें जो उन्हें पसंद है। यदि आप तुरंत नहीं दे सकते, आप वो लिख लें, उसके बारे में प्रार्थना करें, परमेश्वर को वो देने को कहे जो आपको चाहिए। या मान लीजिए आप किसी के बारे में सुने जिससे आपको पता चले उन्हें क्या चाहिए, या कोई कहे पता है मेरे पास केवल बेडरूम का फर्नीचर है, मेरे पास हॉल बैठक का फर्नीचर नहीं है, अभी मेरी रसोई में भी फर्नीचर नहीं है। आपके पास शायद इतने पैसे नहीं है कि उनकी ज़रूरत पूरी हो, पर शायद आप कुछ कर सकते हैं। दूसरे मसीहियों से मिलकर आप कुछ मदद कर सकते हैं। हम इस व्यक्ति के लिए क्यों न कुछ करें। वो आनंद सर्वदा आपके दिल में रहेगा, दूसरों की ज़रूरतें पूरी करने का आनंद। आमीन। आइए यूहन्ना अध्याय 21 वचन 15 से 18 तक देखते हैं। भोजन करने के बाद यीशु ने शमौन पतरस से कहा, हे शमौन यूहन्ना के पुत्र, क्या तू इनसे बढ़कर मुझसे प्रेम रखता है? उसने उससे कहा, हाँ प्रभु, तू तो जानता है कि मैं तुझसे प्रीति रखता हूँ। एम्पलीफाइड में ये थोड़ा सा लंबा है और मैं वे सारा नहीं पढ़ने वाली क्योंकि यहाँ लगातार तीन वचनों में कुछ है। उसने उससे कहा, मेरे मेमनों को चरा। कितने इसे ठीक नीचे देख सकते हैं। हाँ प्रभु, तू तो जानता है कि मैं तुझसे प्रीति रखता हूँ। अब बिल्कुल अंतिम वाक्य, मेरे मेमने को चरा। अच्छा यीशु पतरस, क्या तू मुझसे प्रेम रखता है? हाँ प्रभु, तू तो जानता है कि मैं तुझसे प्रीति रखता हूँ, तो मेरे मेमनों को चरा। दूसरी बार पतरस, क्या तू मुझसे प्रेम रखता है? हाँ प्रभु, तू तो जानता है कि मैं तुझसे प्रेम रखता हूँ। वचन सोलह वही बात कहता है। वचन सत्रह, मेरी भेड़ों को खिला, मेरे मेमनों को खिला। लिखा है कि पतरस को थोड़ी परेशानी होने लगी कि यीशु उसे तीसरी बार पूछ रहे हैं, क्या तू मुझसे प्रेम रखता है? उसे ऐसा लगा मानो यीशु को उस पर विश्वास नहीं था। हाँ मैं प्रेम रखता हूँ, परंतु उसके बाद वे एक आदेश देते हैं, मेरे मेमनों को चरा। वैसे आज की दुनिया में इसका क्या मतलब होगा? वे बहुत सरल है। मान लीजिए कि इसे आज की भाषा में बोल रही थी तो यीशु ने ये कहना था, पतरस क्या मुझसे प्रेम रखता है? जी प्रभु, आपको पता है मुझे तुझसे प्रेम है। <laughs> अच्छा, तो किसी की मदद कर। सबसे बढ़िया तरीका जिससे हम उसके लिए अपना प्रेम और <laughs> आभार दिखा सकते हैं जो यीशु ने हमारे लिए किया है, हमारे लिए मरकर, हमारे पापों की सजा लेकर, अपना रक्त बहाकर, नर्क और मौत की कुंजियाँ शैतान से लेकर मरकर दोबारा जी उठने पर और हमें हर चीज में हिस्सा देने पर जो उन्होंने मूल्य देकर खरीदी है। हम मसीह के संयुक्त अधिकारी हैं। हम जीवन के लिए धन्यवाद करने का जो हमारा है सर्वोत्तम तरीका है किसी और की मदद करना। आप में से कितनों ने यदि आपके बच्चे विदेश में होते, जैसा कि कुछ मायनों में हम सभी विदेश में ही हैं, पता है दुनिया वास्तव में हमारा घर नहीं है, कितने यदि उनके बच्चे किसी दूसरे देश में हैं, सचमुच आभारी होंगे यदि कोई उनके बच्चों को आशीष देगा और जरूरत पूरी करने में मदद करेगा। परमेश्वर भी आभारी होते हैं जब हम ऐसा करते हैं। किसी की मदद करें दुनिया के सबसे सरल कामों में से एक जो हम कर सकते हैं। अपने जीवन के हर दिन आपको ऐसा करने का मौका मिल सकता है। एक भी दिन ऐसा नहीं बीतता जब आपको ऐसा करने का मौका नहीं मिलता। अब ऐसा करने के लिए यदि आपको मन उससे भरना है जो आप दूसरों के लिए कर सकते हैं, तो पता है तो आपके लिए दिन भर अपने पर ध्यान लगाने का स्थान नहीं होता। सो मैं इसे दो तरीकों से कह सकती, अपने पर से ध्यान हटाएँ ताकि आप दूसरों की मदद कर सकें। और ऐसा मैंने बहुत बार कहा है, परंतु मेरे विचार से इसे कहने का बेहतर तरीका है आप अपने मन को इससे इतना भर लो कि आप दूसरों के लिए क्या कर सकते हैं। आप जितना अधिक दूसरों के लिए आशीष बनते हैं, कितनों ने ध्यान दिया है इस बात पर? आप सारा दिन बैठते हैं और कुछ नहीं करते, उसके बाद अगले दिन आप कुछ नहीं करते, ये सिलसिला चलता रहता है सोमवार, मंगलवार और बुधवार आने तक। हम अपना जीवन अच्छा नहीं जीते, हम घर में ही क्रोधित होते रहते हैं, हम आत्मदया से भरे होते हैं केवल इसलिए कि हमारे पास कुछ करने को नहीं होता। परंतु यदि आप बाहर जाकर किसी की मदद करेंगे, अब शरीर को निसंदेह कोई असुविधा अच्छी नहीं लगती। हाँ, पता नहीं, ठंड है, उसे गर्मी अच्छी नहीं लगती। आप सभी को टीवी प्रोग्राम प्यारा है, परंतु हमें चमकीली बत्तियों की भी शिकायतें मिलती हैं। बस भी कीजिए, आइए, अब छोड़िए भी। फिलिप्पियों दो चार से सात तक देखते हैं। मेरे विचार से हम बिल्कुल नए रुख के साथ जिएंगे। फिलिप्पियों अध्याय दो। यह असंभव होता कि यीशु यहां धरती पर आते और वो बलिदान करते जो उन्होंने किया था, यदि उन्होंने सही रुख अपनाया और कायम न रखा होता। पता है इफिसियों चार कहता है कि हमें रोज अपने मन और रुख का नवीनीकरण करना चाहिए। हर एक केवल अपनी ही हित की नहीं, वरन दूसरों के हित की भी चिंता करे। जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था, वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। यीशु का उद्देश्य क्या था? वे बंधकों को स्वतंत्र करने आए थे, कारागार के द्वार खोलने, वे हमारी मदद करने आए थे। इसलिए हमारा रोज उद्देश्य दूसरों की मदद करना हो सकता है। जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था, वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। विनम्रता में उन्हें अपना उदाहरण बनाओ, जिसने परमेश्वर के स्वरूप में होकर वे सभी गुण सर्व होने पर जो परमेश्वर को परमेश्वर बनाते हैं, परमेश्वर के तुल्य होने को अपने वश में रखने की वस्तु न समझा, वरन अपने आप को ऐसा शून्य कर दिया, सभी विशेषाधिकारों और सम्मान को त्याग कर दास का स्वरूप धारण किया और मनुष्य की समानता में हो गया। चलिए एक सेकंड के लिए हम यहाँ पर रुकते हैं। यीशु का यहाँ आकर मनुष्य का शरीर धारण करना, मैं केवल एक तरीके से तुलना कर सकती हूँ और वे फिर भी बुरी तुलना होगी, वो कि यदि आप और मैं निर्णय लेते सारी दुनिया में धरती पर रेंगने वाली सभी चींटियों के लिए ताकि उनका जीवन बेहतर हो सकता, हम अपनी इंसानियत को छोड़कर नन्ही चींटियां बन जाते और जीवन भर उनके साथ गंदगी में रेंगेंगे ताकि उनका एक प्रसन्न जीवन हो। मैं नहीं सोचती कि हम उसकी अहमियत समझते हैं जो परमेश्वर ने हमारे लिए किया था, अपने पुत्र को भेजकर जो महिमा में रहता था कि वो यहाँ रहे। परमेश्वर के लिए मानवीय शरीर धारण करना वैसा रहा होगा, वे बहुत कठिन रहा होगा। और साथ ही ये भी याद रखें, क्रूस पर जाना आसान नहीं था। जरा गतसमनी को याद करें, उन्होंने शरीर की मांग के विरुद्ध दबाव डालने के लिए इतनी कड़ी प्रार्थना की कि उनके पसीने से रक्त टपका। वो बहुत दबाव होता है मित्रों, इसलिए हमें बहुत कष्ट नहीं होगा यदि हम कभी-कभार स्वार्थता के प्रलोभन का विरोध करेंगे और आगे बढ़ेंगे और शरीर की असुविधा होने पर और वो काम करेंगे जो हमें विश्वास होगा कि परमेश्वर हमें करने को कह रहे हैं। चलिए मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ इस बात का, और ये एक लगभग सही औसत है क्योंकि मैं सैंतीस वर्षों से सिखा रही हूँ, इसलिए मैंने ऐसी बहुत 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 सी सभाएं की हैं और लगभग अस्सी प्रतिशत मसीही किसी से क्रोधित हैं। मेरा मतलब है, मैं आज अपना संदेश बदलकर यहाँ आकर सिखा सकती थी अनबन।
कड़वाहट, नाराजगी, अक्षम्य क्रोध पर। और यदि मैं अंत में पूछती आप में से कितनों को परमेश्वर ने आज याद दिलाया कि वे किसी से क्रोधित हैं और प्रार्थना चाहते हैं, लगभग 70 से 80% लोगों ने हाथ ऊपर उठाए होते। पर बाइबल हमें स्पष्ट कहती है कि प्रेम के बिना हमारा विश्वास काम नहीं करता। मरकुस, जब तू प्रार्थना करे, <laughs> यदि तेरे मन में किसी के विरुद्ध कुछ हो, यदि तेरे मन में किसी के विरुद्ध कुछ हो, यदि तेरे मन में किसी के विरुद्ध कुछ हो, कुछ भी आप चाहे <laughs> उसे उचित समझे। परमेश्वर कहते हैं, परमेश्वर कहते हैं, नहीं, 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 हम परमेश्वर के क्रोध के हकदार हैं और वे हमसे क्रोधित नहीं हैं। हम इस योग्य हैं कि वे हमें अस्वीकार करें और हमें अपनी उपस्थिति से निकाल दें। निस्संदेह ये नहीं है कि वे हमारे साथ अच्छे हों, पर वे ऐसे कुछ भी नहीं हैं। क्यों? क्योंकि परमेश्वर प्रेम है। प्रेम क्रोधित रहने का बहाना कभी भी नहीं ढूंढ सकता। मुझे हर सुबह एक प्रार्थना करना प्यारा है और यदि मैं वो नहीं कर सकती तो मैं रुकती हूँ और मैं अपने रुख को सीधा करती हूँ। परमेश्वर, मैं आज किसी से क्रोधित नहीं हूँ, मेरे दिल से किसी के विरुद्ध कुछ नहीं निकलेगा। यदि मेरे मन में अप्रत्याशित कुछ प्रकट हो जिसे मैं भूल गई हूँ, फिर मुझे उससे निपटना होता है। यदि आप किसी से क्रोधित हैं, उसे त्याग दें, छोड़ दें, भुला दें, ताकि आपका विश्वास काम कर सके। अपने शत्रुओं के लिए प्रार्थना करें, अपने शत्रुओं के लिए आशीष बने। मैं पादरियों से हमेशा कहती हूँ, यदि आपके गिरजे में कोई आया था तो आपने उन पर विश्वास किया था, उन्हें प्रशिक्षित किया था और उन्हें मार्गदर्शन में पदवी दी थी और अंत में वे एक मील दूर गए और एक गिरजा आरंभ किया, साथ ही आपकी आधी सभा को ले गए, तब सबसे बढ़िया काम है आप उन्हें आशीष दें। आप कहें एक साउंड सिस्टम मेरी ओर से, क्योंकि यदि आप उन्हें आशीष देंगे और वे कुछ गलत कर रहे होंगे तो वो वैसे ही फलेंगे फूलेंगे नहीं। और यदि आपका रुख अच्छा होगा, वे जिन्हें ले गए थे वे आपके पास लौटेंगे और अपने साथ कुछ औरों को भी लेकर आएंगे। परंतु यदि आप कड़ुए और क्रोधित बनेंगे तब आप अपनी सभा में अभिषेक पर रोक लगा देंगे और बहुत से लोग छोड़कर चले जाएंगे। आपके व्यक्तिगत जीवन में भी यही होगा। आप किसी से क्रोधित होते हैं तो सबसे पहले उनके लिए प्रार्थना करें। आप कहेंगे मैं नहीं चाहता कि उसे आशीष मिले, मैं जानती हूं। आप परमेश्वर को कह सकते हैं मैं सचमुच नहीं चाहता कि उन्हें आशीष मिले, परंतु आपने मुझे उनके लिए प्रार्थना करने को कहा है तो मैं कर रहा हूं।
आमीन। ओह, ठीक है, मैं आपके बारे में नहीं जानती। मुझे आज इसकी जरूरत है, ये मुझसे बेहतर आचरण करवाएगा। अस्सी प्रतिशत मसीही किसी न किसी तरीके और रूप में किसी समय क्रोधित होते हैं। मेरा मतलब आप आज किसी बात पर क्रोधित होकर उसे भुला सकते हैं और उसके बाद आप एक दो सप्ताह तक ठीक होते हैं और उसके बाद कुछ और होता है। पता है, आपको हर सप्ताह क्रोधित होने के चालीस पचास मौके मिलते हैं। हम कह सकते हैं नहीं <laughs> शुक्रिया, मैं पहले ये कर चुकी, मैं एक बार फिर उस पहाड़ के आसपास नहीं जाना चाहती, परंतु हमारा सही रुख होना चाहिए और जो रुख हमारी मदद करता है वही विनम्र रुख है, जैसा यीशु का था, जो कहता है एक बात कहूं, मैं भी सब कुछ सही नहीं करता। शर्तिया मैं भी कई बार लोगों को आहत करती होंगी और उनसे उनसे नाराज रहती रहूंगी। कई मौकों पर मैं दिन भर चिड़चिड़ी रहती हूँ और मैं सचमुच किसी से कठोर या असभ्य व्यवहार करती हूँ और आशा करती हूँ कि वो वो उदार हो। तो मैं ऐसा क्यों सोचती हूँ? आप जैसे बीज बोएंगे वैसे ही फसल काटेंगे। जब आप ऐसी परिस्थितियों में होते हैं, आइए कुछ सद्भावना एकत्र करें और लोगों को क्षमा करना आरंभ करें, पर उसके लिए एक रुख जरूरी है। और मैं वास्तव में आज आपसे एक रुख के बारे में बात करना चाहती हूँ, दास के रुख के बारे में। हमें आजकल दास शब्द अच्छा नहीं लगता। बाइबल में जहां दास लिखा है उसके पीछे गुलाम लिखा है और हम निसंदेह गुलामी को बुरा समझते हैं क्योंकि हमने उसका गलत रूप देखा है। परंतु परमेश्वर किसी ऐसे की बात नहीं कर रहे जो आपको गुलाम बनाए, बल्कि आप सहर्ष अपने को दास या गुलाम बनाते हैं। बाइबल बंधुआ मजदूर के बारे में बात करती है और बंधुआ मजदूर वो होता था और यीशु के जमाने में बहुत से गुलाम थे और जब उनके मालिक उन्हें आजाद करते थे, बंधुआ मजदूर वो होता था जो कहता था कि मैं अपनी आजादी की कद्र करता हूं, परंतु अब अपनी इच्छा से मैं आपकी उसी तरह सेवा करूंगा जैसे आप मुझसे करवाते थे, सिवा इसके कि आप मुझसे अब वो नहीं करवा रहे हैं, मैं अपनी इच्छा से कर रहा हूं। देखिए, केवल एक स्वतंत्र मनुष्य दास बन सकता है। आप सच्चे सेवक नहीं बन सकते, क्योंकि मैं किसी भिन्न काम की बात नहीं कर रही, मैं सेवक या रुख होने के बारे में बात कर रही हूँ। ये विश्वास करने की बात कर रही हूँ कि आपको दूसरों की सेवा करके आशीष मिलती है यदि आप प्रभु के लिए करते हैं। मैंने कल रात अपना उदाहरण दिया था। मैंने कहा कि यदि मैं पानी गिरा दूं और किसी से लाने को कहूं तो पचास लोग दरवाजे की ओर भागेंगे मेरे लिए पानी लाने के लिए और वे सोचेंगे ये बढ़िया है, वे टीवी पर है और मुझे उन्हें पानी देने का अवसर मिला। <laughs> यह आश्चर्यजनक है कि लोग आपको कितना महत्वपूर्ण समझते हैं यदि आप टीवी पर आते हैं। पर पता है, आजकल कोई भी टीवी पर आ सकता है यदि वो थोड़ी कोशिश करे तो।
टीवी पर कुछ कार्यक्रम होते हैं जो बिल्कुल देखने के लायक नहीं होते। आपके पति या पत्नी या बच्चे कभी कभार ये कहते हैं, सुनो यदि तुम रसोई में जा रही हो, क्या, क्या, क्या मेरे लिए एक गिलास पानी लाओगे? शायद कहती है, आपने मुझे क्या समझ रखा है, क्या मैं गुलाम हूं? हमारा रुख बहुत अहम है। और मैं आपको एक बात कहूंगी, पता है मैं डेव के बारे में बहुत कहानियां सुनाती हूँ, पर मैं आपको डेव के बारे में एक बात बताऊंगी। डेव घर पर मेरे साथ अच्छे हैं। मेरा मतलब, मैं आपको डेव की कुछ और कहानियां भी बताऊंगी इस सप्ताह हमेशा की तरह। जब मैं अपनी कुर्सी से उठकर कुछ लेने जाने लगती हूँ, वे पूछते क्या चाहिए और वे उसे ला देते हैं। मैं अपनी कमर के नीचे हीटिंग पैड रखती हूँ आराम के लिए, और वे कहते हैं ओह ये मैं करूंगा, और वो करते हैं, वो करते हैं। सो ऐसा बहुत समय से सुराजू चल रहा है। मैं उनके करने के लिए काम ढूंढती हूँ। डेव, क्या आप डॉगी को बाहर ले जाएंगे, मुझे थोड़ा पानी देंगे, क्या मुझे ये देंगे, क्या आप मेरे लिए वो कर देंगे, क्या हीटिंग बैग लेकर आएंगे, टिश्यू का बॉक्स देंगे, पानी देंगे। मैं उन्हें क्यों सुधारूं? मैं क्यों सुधारूं उनकी आदतों को? आमीन। मैं आपसे सच कहूंगी कि देवदास बनने में मुझसे अधिक माहिर है। मैं अभी भी कुछ सीख रही हूं इस बारे में। यदि आपको उस पक्ष में योग्यता है और आपको लोगों की मदद करना स्वाभाविक रूप से प्यारा है, परमेश्वर आपका भला करे। पर पता है, मैं सच कहूंगी, मुझे उस पर काम करना पड़ता है, मुझे जानबूझकर वो करना पड़ता है। कितनों को मेरा साथ देना होगा, जानबूझकर वो करना पड़ेगा। ठीक है। प्रेरितों दस अड़तीस दरअसल मेरे मनपसंद वचनों में से एक है। लिखा है कि यीशु भलाई करते फिरते थे। ये मुझे सरल और सुंदर लगता है कि हम अपने जीवन को सुधार सकते हैं और दूसरों के जीवनों को भी। यदि हम रोज सुबह उठकर केवल ये कहेंगे, परमेश्वर मुझे कोई दिखाए जिसके साथ मैं अच्छा कर सकूं। यीशु ने कहा है कि हमें दूसरों को ऐसे प्रेम करना चाहिए जैसे कि वे हमसे करते हैं। सबसे बड़ी आज्ञा यह है कि तू अपने परमेश्वर की अपने पूरे दिल, मन, आत्मा और सामर्थ्य से प्रेम करो, और दूसरा कि अपने पड़ोसी से प्रेम कर। गुणवत्ता को बहुत सुधारना चाहते हैं तब आपको अपने पर से ध्यान हटाकर दूसरों की मदद करना सीखना चाहिए। सीखें आप अक्षरश जहां भी जाएं, जहां आशीष कैसे बन सकते हैं, और मैं वो कर सकती हूँ जब आप अपने को आशीष बनने के लिए तैयार करेंगे। आपके जीवन में परमेश्वर की आशीषों की बहुतायत पूर्ण है। धन्यवाद।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए बहुत ही कीमती हैं, जितना कि आप जानते हैं। हम आपकी सराहना करते हैं और इस सेविकाई को दुनिया भर में संभव बनाने के लिए हम अपने दोस्तों और सहभागियों को धन्यवाद देते हैं। हम साथ मिलकर भूखों को खाना खिलाते हैं, गरीबों को कपड़े देते हैं और कई देशों में सुसमाचार बांटते हैं। अपना प्रार्थना निवेदन भेजने के लिए कृपया आज ही संपर्क कीजिए। हमारे स्रोतों के बारे में और भी जानिए। Joyce की सभाओं की सूची देखिए। हमारे साथ सहभागी बनने के लिए, क्योंकि हम दुनिया भर में मसीह के प्रेम को बांटते हैं।
इसका खर्च उठाया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।